Hello guys welcome back to my channel. आज हम लोग आए हुए हैं उल्टे हनुमान मंदिर मन्नत पूरी करने के लिए और किस चीज़ की मन्नत है ये आप समझ सकते हो। चिंटू के पापा की तबीयत ख़राब थी, उन्हें हार्ट अटैक आया था और एंजियोग्राफी हुई, उसमें उनकी तीन ब्लॉकेज थे, उनमें से दो में स्टेंट डल चुके हैं और एक बाकी है जिसमें एक से डेढ़ महीने बाद वो लोग डाल सकते हैं। सो फाइनली हम लोगों की टेंशन आधी से ज़्यादा ख़त्म हो गई, वो भी भगवान की कृपा से। तो सबसे पहले हमें उनका थैंक यू करना बनता था। तो जैसे ही उनका ऑपरेशन हुआ और हम लोग वहाँ से निकले, उनसे मिले और वहाँ से निकले और डायरेक्ट मंदिर आए जिससे हम लोग पहले, सबसे पहले भगवान के दर्शन करना चाह रहे थे, क्योंकि पापा ने मन्नत की थी, उन्होंने मा, माना था कि अगर वो एकदम ठीक हो जाएँगे और डॉक्टर उन्हें एकदम क्लीन चिट दे देंगे तो हम लोग यहाँ दर्शन करने आएँगे। और वही किया हम लोगों ने, जैसे ही उनकी तबीयत ठीक हुई आई I mean उन्हें स्टेंट डले, वैसे ही हम लोग यहाँ आ गए। तबीयत तो ठीक नहीं कह सकते, अभी भी उन्हें तकलीफ़ है। आप समझ सकते हो हार्ट अटैक आने के बाद और इतना सब कुछ हो गया इतने दिनों में। तो एकदम परफेक्ट तो नहीं है अभी वो, लेकिन तो भी एक जो मेन टेंशन थी वो ख़त्म हो गई, क्योंकि उन्हें डॉक्टर ने कहा था कभी भी सेकेंड अटैक आ सकता है। तो जो दो मेन ब्लॉक थे जिनकी वजह से हार्ट अटैक आया था, उनमें स्टेंट डाल दिए हैं एंड जो एक बचा है उसे बाद में करेंगे, क्योंकि अभी उनकी बॉडी में बहुत सारी तकलीफ़ें हैं। उन्हें किडनी में इन्फेक्शन है, लीवर में भी थोड़ा सा सूजन है और बहुत सारी अदर प्रॉब्लम्स भी हैं उन्हें, तो उसे बाद में ट्रीट करेंगे वो। बट अभी जो मेन प्रॉब्लम थी वो ख़त्म हो गई है और बस ये है कि अब उन्हें अपनी खुद की केयर करना है, जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। एंजियोप्लास्टी के बाद बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है खुद का। तो जैसे भी अब उन्हें अपना केयर करना है मेन तो। और मंदिर बहुत अच्छे से डेकोरेटेड है और यहाँ आकर बहुत सुकून मिल रहा है। अभी इतने दिन बहुत हम लोगों की हालत ख़राब रही है और दर्शन करके हमें बहुत ज़्यादा शांति मिली। सो मैंने सोचा पहले आप लोगों को भी इन्फॉर्म कर दूँ मैं इस बारे में कि अब उनकी तबीयत एकदम ठीक है। प्लीज़ आप सब प्रेयर कीजिए कि वो जल्द से जल्द घर आ जाएं डिस्चार्ज होकर और एकदम स्वस्थ हो जाएं।